कोविड-19 की महामारी का संकट इस वक्त पूरे देश में फैला हुआ है, लेकिन राजस्थान पुलिस के 200 पुलिसकर्मी कोरोना वॉरियर्स के रूप में अब Jaipur कमिश्नरेट की तीसरी आंख यानी कि कोरोना कंट्रोल वॉर रूम के जरिए इस महामारी से अपनी जंग लड़कर आमजन को बचाने में अपनी भूमिका अदा कर रहे हैं। कमिश्नरेट की इसी तीसरी आंख से पूरे Jaipur शहर का खास जायजा लिया हमारे संवाददाता यादवेंद्र शर्मा ने।
बढ़ते कोरोना वायरस के प्रकोप पर यहां पर लगाम कसने के लिए Jaipur कमिश्नरेट का जो अभय कमांड सेंटर है उसको कोरोना कंट्रोल वार रूम बना दिया गया है। और तस्वीरों में आप देखेंगे कि यहाँ पर जो अभय कमांड सेंटर के जो कैमरे लगे हुए हैं, इन कैमरों के जरिए पूरे Jaipur शहर में चप्पे चप्पे पर नज़र रखी जा रही है और जितने जो लोग हैं जो बाहर निकल रहे हैं उनका यहाँ पर पता लगाया जा रहा है। Jaipur कमिश्नरेट का ये अभय कमांड सेंटर है, इसको कोरोना कंट्रोल वार रूम के रूप में यहाँ पर इसको तब्दील कर दिया गया और उसी के चलते Jaipur शहर की तमाम जगहों पर जो पुलिस का जो डिप्लॉयमेंट किया गया है, यहाँ पर करीब 5000 से ज़्यादा पुलिस फोर्स है वो तैनात है जो Jaipur शहर में अपनी नज़र बनाए हुए रखी हुई है। इन सभी कैमरों के जरिए यहाँ पर पता लगाया जा रहा है कि कौन है जो लॉकडाउन का यहाँ पर उल्लंघन कर रहा है और कौन यहाँ पर धारा 144 का उल्लंघन कर रहा है। तस्वीरों में आप देखेंगे किस तरह यहाँ पर चेकिंग की जा रही है, क्योंकि सख्त आदेश आए हैं पुलिस मुख्यालय की तरफ से और राज्य सरकार की तरफ से भी कि घरों से जो लोग निकल रहे हैं उन पर लगाम कसी जाए। तस्वीरों में आप देखेंगे मेरे सामने जो कैमरा चल रहा है वहाँ पर एक जो गाड़ी है, ये टाटा सफारी गाड़ी है, इसको रोका गया है। इसके अलावा एक बाइक भी है। तो सभी जो लोग आ रहे हैं सड़कों पर निकल रहे हैं उनको यहाँ पर चेक किया जा रहा है। हालांकि इन लोगों के पास पास है, कुछ इमरजेंसी के चलते यहाँ पर इन लोगों को पास दिया गया है, जिला प्रशासन की ओर से पास बनाया गया है। उन पासों के जरिए ये लोग बाहर निकल रहे हैं। कुछ इमरजेंसी सेवाएं जो ऊपर से जो भी आपने देखा कि जो एम्बुलेंस की जो गाड़ी थी वो यहाँ से जा रही है। करीब यहाँ पर 1500 से ज़्यादा जो कैमरे हैं वो अभय कमांड सेंटर में लगाए गए हैं और कोरोना वारियर्स के रूप में यहाँ पर ये जो अभय कमांड सेंटर में के अंदर जो काम करने वाले जो पुलिसकर्मी है, Jaipur पुलिस की जो टीम है वो लगातार यहाँ पर काम कर रही है। हमारे साथ यहाँ पर इंस्पेक्टर हैं जिनका नाम है रामधन, उनसे बातचीत करेंगे हम। सर, किस तरह ये अभय कमांड सेंटर को कोरोना कंट्रोल वार रूम बना दिया गया है और यहाँ से किस तरह की मॉनिटरिंग की जा रही है?
इसको पुलिस कंट्रोल रूम को कोरोना वार रूम बना करके और सोशल मीडिया के ऊपर जो भी फेक मैसेज वगैरह आ रहे हैं या कोरोना के संबंध में जो भ्रामक प्रचार सोशल मीडिया पे किया जा रहा है, उन लोगों को ट्रेस किया जा करके उनके खिलाफ में सख्त कानूनी कार्रवाई की जा रही है। दूसरा, जो वीडियो कैमरे हैं उनके द्वारा पूरे शहर की वीडियो के द्वारा सर्विलांस करके उनके सीसीटीवी कैमरों द्वारा उसके ऊपर वॉच की जा करके और पूरे शहर में जहाँ जहाँ कर्फ्यू लगा हुआ है या जिस जगह पे बहुत ज़्यादा कोरोना का प्रकोप है उस जगह को वॉच किया जाकर आवश्यक दिशा निर्देश दे करके और सख्ती से उसकी पालना करवाई जा रही है कर्फ्यू क्षेत्र की।
अभय कमांड सेंटर कितना ये जो कोरोना कंट्रोल वार रूम के जरिए जो कैमरा है, ये इन कैमरों के जरिए अब तक कितने ऐसे लोग पकड़ में आए हैं?
इनकी बहुत बड़ी संख्या है और कर्फ्यू क्षेत्र के अंदर जो पाबंदियां लगाई गई है या उसकी पालना करवाने के अंदर इन कैमरों का बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि इनके द्वारा कैमरों की टीम द्वारा इसके ऊपर वॉच किया जा करके और तुरंत हम वहाँ के लगे जाब्ते को, वहाँ के अधिकारी को इन्फॉर्म करते हैं, तो उस पर तुरंत एक्शन लिया जा करके और कार्रवाई की जाती है, जिससे सख्ती भी की जा रही है और लोगों को कर्फ्यू के अंदर जो है घरों के अंदर क्वारंटाइन रहने के लिए भी इस कैमरों के द्वारा पाबंद किया जा रहा है।
यहाँ पर फेक मैसेज के लिए कौन सा रूम है और जो कॉल्स भी आती हैं आप हमें बताएंगे थोड़ा। बिल्कुल, ये पूरा अभय कमांड सेंटर का पूरा ये कंट्रोल वॉर रूम है और यहीं से पूरी Jaipur शहर की मॉनिटरिंग हो रही है। हम आपको वो जगह भी लेके चलते हैं जहां पर सबसे ज़्यादा जो कॉल्स आती हैं, जिन पर लोग मदद मांगते हैं। ये वो रूम है इस कंट्रोल वॉर रूम का, जहां पर से लगातार जो लोगों के जो कॉल्स आती हैं, Jaipur शहर में तमाम जो लोग रह रहे हैं और वहां पर उन्हें किसी प्रकार की कोई समस्या है या किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है, तो ये तमाम पुलिसकर्मी है, ये तमाम पुलिसकर्मी ही इस यहाँ पर कॉल अटेंड करके और बता रहे हैं कि उनको जो लोग हैं वो उनको समस्याएं बता रहे हैं। उन समस्याओं का निदान करने के लिए यहाँ की जो पुलिस फोर्स है वो संबंधित थाना क्षेत्र को यहाँ पर इसकी सूचना देती है और उसके बाद उनका यहाँ पर निस्तारण किया जाता है उनकी समस्या का। तो सर, ये किस टाइप का पूरा रूम है, यहाँ पर कितनी कॉल्स आती हैं, क्या होता है यहाँ पर,
यहाँ पर जो भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम जो भी पूरे कमिश्नरेट में या आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट की भी कई कॉल्स यहाँ आती है, तो उनमें जिस तरह की समस्या होती है संबंधित डिपार्टमेंट को यहाँ से सूचित किया जाता है और उस आदमी की समस्या का समाधान किया जाता है। और उस जिस कॉल जो उसकी कॉल आई थी उस प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुई या नहीं हुई या उसकी कंप्लेंट्स हुई या नहीं हुई, उसका फॉलोअप भी लिया जाता है।
कितने कॉल्स आते हैं सर?
ये करीबन लाखों की संख्या में होते हैं कॉल्स, तो वो क्योंकि सारे वेटिंग में चलते रहते हैं, तो कॉल्स की संख्या कम से कम 40 से 50 हज़ार तो आप पर डे मान के चलिए।
अच्छा, दूसरा ये रूम जो बनाया है ये किस टाइप का रूम है, इसको एक बार बताएं। बिल्कुल, करीब 1 लाख से ज़्यादा की जो कॉल्स है वो यहाँ पर आती है, जो लोग अमूमन पर डे यहाँ पर कॉल करते हैं। और ये जो पूरा जो रूम है इसको आप देख रहे हैं, ये पूरा सोशल मीडिया विंग का पूरा ये रूम है, कंट्रोल वॉर रूम, जहाँ पर तमाम जो सोशल मीडिया के जरिए जो फेक मैसेजेस आते हैं, इन फेक मैसेजों पर यहाँ पर नज़र रखी जा रही है। ये पूरी एलईडी है, इस एलईडी पर देखेंगे यहाँ पर जो तमाम जो पुलिस की जो टीम है, Jaipur पुलिस की टीम है, नज़र रखी हुई है और ये पता लगाया जा रहा है कि किन किन लोगों ने यहाँ पर मैसेज किया है। ट्विटर के जरिए भी जो मैसेज किए गए, क्योंकि लगातार सोशल मीडिया पर लगातार अफवाह फैल रही है और यहाँ पर पूरे देश के अंदर जिस तरीके से कोरोना वायरस को लेकर के जो महामारी फैली हुई है और उसको लेकर के लगातार दुष्प्रचार किया जा रहा है, तो उस पर कहीं ना कहीं नजर रखने के लिए Jaipur पुलिस है जो पूरी तरीके से मुस्तैद है। और ये ट्विटर का जरिया है, ट्विटर का देखिए पूरी एलईडी है, इस कितने लोग हैं यहाँ पर, इन सब लोगों का पता लगा रहे हैं कि किस किस ने कौन कौन से मैसेज किए गए हैं, किन किन मैसेज के जरिए यहाँ पर दुष्प्रचार हुआ है, समाज के अंदर यहाँ पर वैमनस्यता फैली है कि जो लोग हैं उनके अंदर एक गलत मैसेज गया है। सर, इस रूम के अंदर क्या होता है, कितने पुलिसकर्मी लगे हुए हैं और कितने मैसेज अब तक आ चुके हैं?
इसके अंदर राउंड the clock 24 hours हमारे पुलिस कर्मचारी लगे रहते हैं, जो भी ट्विटर, व्हाट्सएप, सोशल मीडिया से संबंधित जितने भी मैसेज हैं, फेक मैसेज हैं या जो भ्रामक प्रचार कोरोना को लेकर के किया जा रहा है, उसके संबंध में यहाँ से उन मैसेज को ये छांट के और हम संबंधित को भेज देते हैं, उस पर कार्रवाई की जाती है।
कितने अब तक मैसेजेस आए हैं फेक मैसेजेस और जिन पर क्या कार्रवाई हुई?
फेक मैसेज जितने भी आए हैं उन सारे मैसेज को हम संबंधित जो पुलिस स्टेशन होता है या जो अधिकारी होता है उसको हम यहाँ से फॉरवर्ड कर देते हैं, उसके ऊपर कार्रवाई की जाती है। करीब 30 से 40 कार्रवाई अब तक इस कंट्रोल रूम द्वारा करवाई जा चुकी है।
सर, अगर अपन बात करें कितना ज़रूरी हो जाता है इस कंट्रोल वार रूम का लोगों से कनेक्टिविटी से जुड़ाव रहना, लोगों से जुड़ा रहना?
ये बहुत ही ज़रूरी है और कोरोना वार रूम से ही सारा जो Jaipur शहर का जो कमिश्नरेट क्षेत्र है वो इसी से कंट्रोल किया जा रहा है। सोशल मीडिया पे वीडियो कैमरों द्वारा, वायरलेस द्वारा और अन्य जो भी हमारे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है उसके द्वारा वॉच की जा कर के और ये लॉकडाउन और कर्फ्यू अधिक से अधिक सफल बने, इसके लिए यहाँ की टीम द्वारा पुरजोर मेहनत और कोशिश की जाती है।
टोटल कितने होंगे सर अपने Jaipur पुलिस के जो यहाँ पर पुलिसकर्मी है कंट्रोल वॉर रूम के अंदर जो अभय कमांड सेंटर है, कितने पुलिसकर्मी अब तक लग रहे हैं भाई?
अभय कमांड में कम से कम 200 से 250 की संख्या में पुलिस कर्मचारी और अधिकारी हैं जो 24 आवर्स शिफ्ट के अंदर कार्य करके और इस पूरी व्यवस्था को अंजाम देते हैं।
तो बिल्कुल 250 से ज़्यादा जो पुलिसकर्मी हैं ये कोरोना वॉरियर्स हैं और ये तमाम जो लोग हैं सोशल मीडिया के जरिए यहाँ पर जो कोरोना के खिलाफ यहाँ पर जंग लड़ रहे हैं और लोगों को यहाँ पर जागरूक कर रहे हैं। लोगों को जागरूक करना इसीलिए ज़रूरी है Jaipur पुलिस का, क्योंकि ये जो संक्रमण है ये लोगों को अपनी चपेट में ना ले लें, लोग इसकी चपेट में ना आ जाएं, ताकि ये एक दूसरे के अंदर ना फैल जाए। ऐसे में ज़रूरी है Jaipur पुलिस का मुस्तैद रहना और नतीजा यही है Jaipur पुलिस की जो टीम है जो कोरोना कंट्रोल वार रूम के जरिए यहाँ पर पूरे चप्पे चप्पे पर नजर रखते हुए लगातार यहाँ पर कोरोना जैसी महामारी से यहाँ पर अपनी जंग लड़ रही है। कैमरा पर्सन रामकृष्ण सैनी के साथ यादवेंद्र शर्मा, A1TV news Jaipur.